हेलो दोस्तों, आज आपने यहाँ पर देखा मार्केट में एक ज़बरदस्त तेजी डेढ़ बजे के बाद होती हुई नजर आई और जो हमारा मार्केट है लगभग एक परसेंट दो सौ तेरह पॉइंट निफ्टी फिफ्टी भागता हुआ नजर आया। तो क्या ये तेजी रहने वाली है या ये तेजी आपको फंसा सकती है? क्या यहाँ पर आपको संभल के चलना है या फिर आपको फुल फ्लैश में चलना है? आपको किस तरीके से यहाँ पर चलना है वो मैं यहाँ पर बात करता हुआ नजर आऊँगा। और कहाँ तक ये तेजी जाती हुई नजर आ सकती है या गिरावट होगी, क्या होगा, उससे रिलेटेड हम जवाब देते हुए नजर आएँगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को जितना हो सके सीखे और जितना सीखेंगे उतना आ, पैसा बनता हुआ नजर आएगा सूनर और लेटर। यहाँ पर आप चाहो तो मदद कर सकते हो इनकी और आप वीडियोस देख, देखिए, सीखिए। जब सीखेंगे तो पैसा डेफिनेटली आपका बनेगा। सीखने का तरीका वीडियोस है, वीडियोस के अलावा यहाँ पर प्लेलिस्ट भी है, उसे भी गो थ्रू कर सकते हो। और किसी को बारीकियां सीखनी है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए, क्यों भागता है शेयर, क्यों गिरता है शेयर, क्या रीज़न है, कैसे भागता है, कौन सा शेयर भागता है, ये सब आपको जानना है तो हमारा basics to advance technical research fundamental कब लेना है, क्यों लेना है, कैसे लेना है, किस लिए लेना है, किसके लिए लेना है, ये सारे आंसर आपको मिलेंगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बीस हजार रुपये का कोर्स है और एक तारीख से कोर्स की कीमत पच्चीस हजार रुपये होने वाली है। वन टू वन क्लासेस रहेगी, वह कंप्लीट कोर्स दिया जाएगा, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। और एक बार कोर्स किया तो पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरा आपसे वादा है। दूसरी बात, यहाँ पर अगर किसी को साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके हमारे साथ काम भी कर सकता है। ठीक है, हम यहाँ पर STOCK MARKET में काम करते हैं। आप हमसे बात कर लीजिए, कॉल मैसेज करिए, व्हाट्सअप करिए। अगर हमारे बीच में अंडरस्टैंडिंग बैठेगी तो हम डेफिनेटली आगे तक यहाँ पर काम करते हुए नजर आएँगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं निफ्टी में लगभग एक परसेंट की जंप आती हुई दिखाई दी। इसी तरीके से सेंसेक्स, इसी तरीके से बैंक निफ्टी, सब भागता हुआ नजर आया। तो ऐसा क्या होता हुआ नजर आया कि यहाँ पर एक तेजी होती हुई नजर आई। तो देखिए, जैसे कि आप देख ही रहे हो, गैप अप ओपन हुई, हुआ ही था और तेजी थी। उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पर और तेजी आती हुई दिखाई दी। तो इसका रीजन क्या है, इसका रीजन मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आप डेटा देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि 27 तारीख मतलब आज के दिन एफ आईज यहाँ देख सकते हैं, एफ आईज ने नेट जो परचेज किया है लगभग 3000 करोड़ के आसपास, 2926 करोड़ के आसपास की यहाँ पर बाइंग करी है। डी आईज ने थोड़ा सा माल बेचा है, 192 करोड़ रुपए इसका यहाँ पर बेचा है। बट स्टिल यहाँ देखेंगे ये मंथ यहाँ पर अभी भी लगभग पॉजिटिव बना हुआ है, थ्री बिलियन डॉलर से ज़्यादा की यहाँ पर बाइंग हो चुकी है। तो यहाँ पर क्या चल रही है, एफ आईज की अब धीरे धीरे बाइंग चलती हुई नजर आ रही है, जो कि ये क्या है, पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ पर नजर आता है।
ठीक है। तो आप देखेंगे कि इसी वजह से आप देख पा रहे हो कि निफ्टी में एक नया ऑल टाइम हाई लगता हुआ नजर आया है, ठीक है। निफ्टी फिफ्टी ने यहाँ से ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने का रीटेस्ट करके जो भागता हुआ नजर आया वो काबिलियत तारीफ है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक अच्छी खासी तेजी होती हुई यहाँ पर नजर आई है। तो क्या ये एक BUBBLE हो गया है, क्या यहाँ पर बेच देना चाहिए या फिर यहाँ पर शेयर को रखना चाहिए, उन सब चीजों से रिलेटेड मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। तो देखिए तेजी तो आप यहाँ पर देख ही रहे हैं, निफ्टी फिफ्टी में देख लीजिए, सेंसेक्स में देख लीजिए या किसी भी पर्टिकुलर इंडेक्स में देख लीजिए, वो यहाँ पर तेजी में बने हुए हैं। कुछ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन अलग स्टॉक्सों में बना हुआ है, एज वेल एज आप यहाँ पर देखोगे तो अगर आप कुछ शेयर ऐसे भी होंगे जो यहाँ पर अभी मूव नहीं कर रहे हैं, ना ही गिर रहे हैं ना ही भाग रहे हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे यहाँ पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब है जब भागेगा, चाहे गधा हो चाहे घोड़ा हो, सब भागेंगे, ठीक है। सारे शेयरों में पैसे बनते हुए नजर आते हुए दिखाई देंगे, बट जो अच्छे शेयर होंगे वो अच्छे रिटर्न देते हुए नजर आएँगे। और अगर कभी मार्केट गिरती भी है तो दे विल बाउंस बैक, ठीक है ना। तो इस चीज को याद रखिएगा कि आपको हमेशा ये नहीं देखना है कि ये स्टॉक पाँच परसेंट भाग रहा है डेली, ये स्टॉक दस परसेंट भाग रहा है डेली, मैं इसमें जंप कर लूँ, मैं उसमें जंप कर लूँ, काश मेरे पास ये होता, काश मेरे पास वो होता। तो काश काश तो बहुत कुछ होता है, ठीक है ना। तो काश अगर होता तो मैं चाहता कि शायद मेरे पास बहुत सारे पैसे होते और 2020 की गिरावट के बाद मैं दोबारा ले लेता, मैं आज यहाँ पर टॉप पे बैठा होता। तो ऐसा काश चलता नहीं है, ठीक है, प्रैक्टिकल होना पड़ता है। और क्या है, अगर मार्केट में पैसे बनाने हैं तो थोड़ा सा आपको होल्ड करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। मार्केट में बीच-बीच में गिरावट भी आती रहेगी, मार्केट बीच-बीच में भागता भी रहेगा। क्या ये BUBBLE है? तो इसका आंसर है नो, ये कोई BUBBLE नहीं है, ठीक है ना। ये वो तेजी है जो यहाँ पर होती हो रही थी, उसके बाद गिरावट हुई, कंसोलिडेशन हुआ, एक डेढ़ साल परेशान किया, उसके बाद ब्रेकआउट देके चीजें निकली है, ठीक है। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि Nifty all time high, small cap all time high, mid cap all time high, BSE all time high, Sensex all time high, as well as हम यहाँ पर बात करें bank Nifty all time high, जब ये सब ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं, बट इसके अगेंस्ट में आप देखोगे ना तो DOWJONES भी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, बट फर्क क्या है, ऑल टाइम हाई का मतलब ऑल टाइम हाई क्रॉस ही करने वाला है। बट यहाँ पर देखिए कहीं ना कहीं दुनिया के सारे मार्केट अमेरिकन मार्केट से ड्राइव होते हैं, ठीक है। और इसने फिलहाल में ब्रेकआउट दिया है, और हम यहाँ पर कब ब्रेकआउट दे चुके थे, हम यहाँ पर जुलाई में दे चुके थे, तो हम छह महीने आगे चल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसे भी वो रैली को कैचअप करना है, और जब ये रैली करेगा तो ऑब्वियस सी बात है हमारे मार्केट भी रैली उतनी ही करते हुए नजर आएँगे। हो सकता है कि ये रैली ये एक साथ हजार हजार पॉइंट की करे, और हो सकता है हम सौ सौ दो सौ दो सौ पॉइंट की रैली करें।
और over a period of time दोनों एक ही रेंज में आते हुए दिखाई दिए दे, क्योंकि आप कंपेयर करोगे ना इंडेक्स तो इसी तरीके से चलता है, ठीक है। दूसरी बात अगर हम बात करें तो जैसे कि मैं कह चुका हूँ कि जब मार्केट में गिरावट हुई थी ये पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो ये इसके पीछे का रीजन क्या था, रेट का बढ़ना, ठीक है। जो यहाँ पर फेड रेट बढ़ा रहा था, इसके अलावा जितनी भी गवर्नमेंट सेंट्रल बैंक्स थी ऑल अराउंड द वर्ल्ड, वो भी यहाँ पर रेट बढ़ा रही थी, हमारे आरबीआई ने भी बढ़ाया था। इसी वजह से यहाँ पर मार्केट में गिरावट हुई थी और वो अब क्या है, रेट कट होने रेट कट होना शुरू होने वाले हैं 2024 में, और इसी न्यूज़ की वजह से, इसी की पॉजिटिविटी की वजह से ये मार्केट क्या है यहाँ पर टॉप बनाता जा रहा है, DOWJONES भी टॉप बना रहा है और जैसे ही यहाँ से निकलेगा और हाई बनाएगा और हम भी इसी की खुशी में खुश हो रहे हैं और तेजी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो आपको अच्छे स्टॉक्स में बनना है। अगर कभी मान के चलिए मार्केट में गिरावट होती भी है, जैसे कि लास्ट टाइम भी हुई थी, ठीक है, लोग डर के निकल गए थे, जिन्होंने निकल गए निकल गए, ठीक है, कुछ के लेवल्स आए होंगे, कुछ के आ जाएँगे, ठीक है, उसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। तो बट 2024, ठीक है ना, विजय केडिया सर भी कहते हैं बियर मार्केट छोटी होती है, बुल मार्केट बड़ी लंबी होती है, तो आपको बुल मार्केट का पूरा फायदा उठाना है। तो अभी थोड़ा इन्वेस्टर बन के रह जाइए, इन्वेस्टर बन के रहोगे तो दो गुना, तीन गुना, चार गुना तक पैसे बनते हुए नजर आ सकते हैं। अदरवाइज आप अगर थोड़ी सी भी इधर उधर की बातें करोगे, थोड़ा सा भी इधर उधर ध्यान लगाओगे तो आप 30-40% में ही सिमट के रह जाओगे, 50% में ही सिमट के रह जाओगे। एंड I don't want कि आप यहाँ पर 50% में सिर्फ सिमट के रहो, आप यहाँ पर टॉप, बिल्कुल टॉप पे हो तो टॉप का ही यहाँ पर पैसे बनाते हुए नजर आओ। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। बीच बीच में करेक्शन आते रहेंगे इस तरीके के, वो आपको देख झेलने पड़ेंगे, वो आपको देखने पड़ेंगे। आपके स्टॉक अच्छे हैं तो आपके पैसे यहाँ पर बन जाएंगे। निफ्टी फिफ्टी हमने देखा all time high, Nifty bank Nifty देखिए वो ऑल टाइम हाई चल रहा है और मुझे अभी गिरावट बिल्कुल भी नजर नहीं आती, ठीक है। बीच में करेक्शन आएगा बट अभी ओवरबोर्ड जोन में नहीं चल रहा है। स्मॉल कैप की बात करें, आज थोड़ा सा गिरा था सपोर्ट लेके फिर दोबारा, और यहाँ पर मुझे तो जैसे ही ये यहाँ से निकलेगा 15,000, मैंने ऑलरेडी लेवल दे रखा है कि 16,000 का पहले फिफ्टीन सेवन हंड्रेड का लेवल है, वो तो अचीव होना है, और फिर उसके बाद और तेज भागते हुए नजर आएंगे, ठीक है। इसी तरीके से मिड कैप की बात करें तो आप मिड कैप में भी देखिए, मिड कैप भी यहाँ पर अच्छा खासा भागता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अभी क्या है, अभी अभी फिफ्टी निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स थोड़ा आगे कर रहे हैं, निकल रहे हैं। पहले यहाँ पर ये मिड कैप स्मॉल कैप निकले थे, दोनों इक्वल रेंज में आ चुके हैं। बट याद रखिए जब एफ आई का पैसा आएगा तो स्मॉल कैप और मिड कैप में सबसे ज़्यादा तेजी होती हुई नजर आएगी, ठीक है। और जो पैसा आ भी रहा है तो इस चीज़ को ध्यान में रख के, ठीक है ना, तेजी का फायदा उठाइए, शांति से बैठे रहिए। जो स्टॉक्स ले रखे हैं सारे स्टॉक्स भागते हुए नजर आएंगे, पैसा बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। और जब लगेगा टॉप बन रहा है, ठीक है ना, जब लगेगा यहाँ पर एक वीडियो उससे पहले ही बना के आपको बताता हुआ नजर आऊँगा और फिर वहाँ पर हम प्रॉफिट बुक करके थोड़ा सा बैठेंगे भी, ठीक है ना, दोनों तरफ का हम देखेंगे भी। और अभी रिजल्ट इलेक्शन भी आने वाले हैं, इलेक्शन का कुछ खास यहाँ पर मोस्टली तो मोदी साहब ही जीतने वाले हैं, वो सभी को पता ही है, बट स्टिल थोड़ा सा नेगेटिव भी होता है, तो भी कोई इफेक्ट यहाँ पर नहीं पड़ने वाला, बिलीव मी। और यहाँ पर हम बात करें, हम अच्छा चल रहे हैं और हम अच्छा चलते रहेंगे और अच्छा पैसा बनाते रहेंगे, ठीक है ना। अपना फोकस ध्यान में रखिएगा, ठीक है। DOWJONES यहाँ पर देखिए अच्छा खासा चलता हुआ नजर नजर आ रहा है। नैस्डैक देखेंगे तो यहाँ पर नैस्डैक भी यहाँ पर आप देखोगे ऑल टाइम हाई यहाँ पर टच करता हुआ नजर आ रहा है और इन्होंने अभी ब्रेकआउट किया है, ठीक है, और हमारे ब्रेकआउट पहले ही हो चुके हैं। तो ये सोलह हजार, तो नैस्डैक देखिए बाईस हजार तक जाना है इसे, ठीक है। तो चीजों को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। BUYING-SELLING की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करे, ठीक है। कोई BUBBLE नहीं है अभी, ठीक है, बीच में चीजें गिरती रहेंगी, सौ बार गिरेंगी और चीजों को आपको उसके हिसाब से देखना है, बट आप बने रहोगे तो पैसा बनाते रहोगे। तो यहाँ पर देखिए I Am Smallcap Investor channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो, बेल कॉल मैसेज व्हाट्सअप कर सकते हो और हमारे साथ कोर्स भी कर सकते हो। So thank you so much, God bless.